नमस्कार दोस्तों, एक अमीर आदमी था। उसने कड़ी मेहनत करके ढेर सारी दौलत इकट्ठी की ताकि उसके रिटायर होने के बाद भी ऐशो आराम से रह सके। लेकिन इसी बीच यमदूत जी आ गए और वह बोले, सेठ जी आपका समय अब समाप्त हो गया है, आपको मेरे साथ चलना होगा। सेठ ने सोचा कि मैं बहुत अमीर आदमी हूँ तो ठीक है, मैं कुछ समय खरीद लेता हूँ यमदूत से, चाहे कितनी भी कीमत लगे। सेठ ने यमदूत से बोला तो यमदूत ने साफ मना कर दिया। काफ़ी समय तक मिन्नतें करने के बाद भी यमदूत टस से मस नहीं हुए। आखिरकार सेठ ने लास्ट में प्रस्ताव रखा कि मेरी सारी दौलत ले लो और मुझे मेरी ज़िंदगी का एक घंटा दे दो ताकि मैं प्रकृति की तारीफ़ कर सकूं और मैं अपने घर वालों और दोस्तों के साथ कुछ समय बिता सकूं, क्योंकि मैं उनसे बहुत समय से मिला नहीं हूं। लेकिन यमदूत ने फिर मना कर दिया। आखिर में सेठ ने यमदूत से कहा कि मुझे केवल एक मिनट दे दो ताकि मैं एक गुड बाय नोट लिख सकूं। यमदूत ने बात मान ली और एक मिनट का समय दे दिया। उसने नोट में लिखा, अच्छा समय बिताओ जो तुम्हें मिला मिला है। अपनी सारी दौलत से अपनी ज़िंदगी का एक घंटा भी मैं नहीं खरीद सका, तो तुम कमाने के साथ साथ अपनी ज़िंदगी पूरी तरह से जिया करना। अपने दिल की सुनो, अपने चारों ओर एक बेहतर वातावरण का निर्माण करो, अपने ज़िंदगी के हर मिनट को जिंदा दिली के साथ जियो, जिससे लास्ट में पछताना न पड़े। दोस्तों, जीवन की यह सीख वाली kahani आपको अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें। Thank you.